मोदी सरकार जब सत्ता में आई तो बिल्डरों के ऊपर लगाम लगाने के लिए, यानी कि जब घर खरीदार को धोखा दिया जाता है तो इसके लिए मोदी सरकार rera कानून लेकर आई। 2017 के अंदर पूरे भारत में इस कानून को लागू किया गया, लेकिन उस कानून की अवहेलना किस तरीके से अजमेर के अंदर हो रही है उसकी तस्वीर इस वक्त मैं आपको दिखाता हूँ। इस वक्त मैं खड़ा हूँ गोल्डन सुख जो बिल्डर है उसके प्रोजेक्ट पे, और इस प्रोजेक्ट के लगभग आठ साल पूरे हो चुके हैं, लेकिन आठ साल बाद बाद भी जो घर खरीदार है इस प्रोजेक्ट के उनको घर नहीं मिला है। अशोक गहलोत जब पिछली मर्तबा सरकार उनकी थी तब उन्होंने ये आवासीय योजना निकाली थी और तब से उनको टारगेट दिया गया था कि तीन साल के अंदर ये घर बनाकर घर खरीदारों को कंप्लीट कर कर देने हैं, लेकिन अभी तक आठ साल पूरे हो चुके हैं, घर खरीदारों को घर नहीं मिले हैं। कुछ घर खरीदार इस वक्त यहाँ पर आए हुए हैं, उनसे हम बातचीत कर लेते हैं। आपका क्या नाम है?
जी मयंक कुमार मीना।
मयंक जी, ये बताइए कि आपने कब घर खरीदने के लिए आवेदन किया था, कब आपको मिलना था ये?
सर मैंने दो अक्टूबर 2011 को बुक करवाया है और 2014 तक 90 परसेंट अमाउंट दे चुके हैं हम।
हम्म। अच्छा।
और कोई मतलब दो तीन साल से काम बिल्कुल बंद पड़ा है, कोई रिस्पॉन्स नहीं है, कोई यहाँ कोई देखने नहीं आ रहा, ना हमारा कोई कोई जवाब दे रहा है।
हाँ। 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 नब्बे प्रतिशत राशि राशि आप दे चुके हैं, उसके बाद अब क्या कहता है बिल्डर, क्या कहता है?
दे चुके हैं जी। कुछ नहीं कह रहा सर, कैश चल रहा है हमारा rera में, उस वहाँ से भी कोई रिस्पॉन्स नहीं है।
rera के अंदर केस चल रहा है। आपका क्या नाम है और कौन सा फ्लैट आपने यहाँ पे बुक किया है?
अमित माहेश्वरी नाम है मेरा। मेरा one B H K two twenty three A block में है।
हाँ।
नाइन्टी फाइव परसेंट दे चुका हूँ। दो हज़ार ग्यारह में लिया था मैंने भी।
हाँ।
अभी तक कोई इसका अता पता नहीं है कि क्या है। नाइन्टी फाइव परसेंट लेने के बावजूद भी कुछ नहीं पता।
अच्छा, अभी तक नहीं है। ये घर में निवेश किया था तो सरकार की योजना समझ के कर दिया।
बिल्कुल बिल्कुल वही समझ के करा था कि गवर्नमेंट की है, सब कुछ अफोर्डेबल स्कीम है, लेकिन अभी तो कुछ भी लग पता ही नहीं चल रहा है इसका।
हाँ। हाँ।
कोई यहाँ पे कुछ रहनुमाई नहीं है यहाँ का, कौन किससे बात करें क्या करें, कोई पता ही नहीं है इसके बारे में, कुछ पता नहीं है।
कुछ भी पता नहीं है। आ, आप भी यहाँ पर घर खरीदार हैं?
हाँ बिल्कुल जी, मेरा नाम अजीत सिंह मोंगा है। मैंने नवंबर 2011 के अंदर अप्लाई किया था और एस बी बैंक जब उस टाइम था, एस बी आई में मर्ज हो गया है, उससे मैंने लोन लिया था।
हम्म।
90 परसेंट से ज़्यादा पैसा इनको दे चुके हैं और रेगुलर मेरी ई एम आई जारी है।
हम्म। हम्म।
मैं तो ई एम आई से भी दब रहा हूँ और जहाँ वहाँ रह रहे हैं वो भी अलग रेंट दे रहे हैं, तो डबल परेशानी हो रही है और अभी तक कोई सुनवाई नहीं है।
हम्म।
इधर आ आके थक जाते हैं, कोई सुनने वाला नहीं है। बहुत बड़ी परेशानी है।
मोदी सरकार rera कानून को 2017 में पूरे देश में लागू किया था, लेकिन rera में 40 से ऊपर ज़्यादा शिकायतें हो चुकी हैं, लेकिन उसके बावजूद भी जो rera अथॉरिटी है उसने अभी तक बिल्डर के ऊपर कोई भी कार्रवाई नहीं की है। सबसे खास बात यह है कि इस पूरे प्रोजेक्ट के अंदर अजमेर विकास प्राधिकरण को बिजली की सुविधा, बिजली की और पानी की सुविधा देनी है, लेकिन वो सुविधा भी इस प्रोजेक्ट के ऊपर नहीं पहुँची। आपका क्या नाम है और आ, कितने बी एच के का आपने फ्लैट लिया है?
मेरा नाम हेमंत सिंह हंगारोत है और मैंने बी ब्लॉक के अंदर एक सौ अपना वन बी एच के मैंने लिया था और अस्सी से पचासी परसेंट मैं पेमेंट दे चुका हूँ इनको और 2011 में परचेज़ किया था और आज भी स्टिल वैसी हालत है जो आज से चार साल पहले थी।
हम्म, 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 हम्म। बैंक लोन लिया था आपने?
नहीं सर, मैंने कैश पेमेंट करा था इनको।
अच्छा, तो बिल्डर बिल्डर कुछ कहता है अब?
बी टाइप बिल्डर को सुनवाई नहीं है सर, यहाँ पर कोई है ही नहीं, कोई कोई वली वारिस ही नहीं है कोई सुनने लायक, तो क्या किससे बात करें। आगे हमारे बीच में दिल्ली में बात हुई थी तो उन्होंने भी मना कर दिया, बोले सर जब होगा जब हम इंटीमेट कर देंगे आपको।
हम्म।
अच्छा, यानी कि इंटीमेट कर देंगे लेकिन घर का कुछ नहीं पता।
हाँ, घर का कुछ नहीं, कुछ
अच्छा, कितने साल में पूरा करने का वादा किया था?
ये 2014 के आसपास इनको कंप्लीट करने का था इनका वादा कि हम 2014 के मिड में कर देंगे।
हाँ।
अगर नहीं कर पाते तो छः महीने का इन्होंने एक्सटेंशन लिया था कि हम छः महीने का टाइम हमें और चाहिए होगा।
हम्म।
उसके बाद अगर नहीं भी करते हैं तो आपको किराया मिलेगा इसमें ढाई हज़ार रुपये के हिसाब से, बी एच के हिसाब से थोड़ा सा वो था शेड्यूल था कि वन बी एच को कितना किराया देंगे और अपने टू बी एच को कितना और थ्री बी एच के को कितना।
हम्म। हम्म। हम्म, अच्छा। और जी आपने भी घर खरीदा है?
हाँ सर।
क्या नाम है आपका, कब खरीदा था घर?
बालू सिंह देवड़ा।
हाँ।
ये सर लॉन्च हुआ था जब भी मैंने स्टार्टिंग में ख़रीदा था, जब कुछ भी नहीं था यहाँ पे, और बड़े बड़े प्रलोभन दिए गए कि आपको टाइम से दे दिया जाएगा, सब कुछ कर दिया जाएगा।
हम्म।
अब मैं सितंबर महीने में रिटायरमेंट हूँ और हमारे रहने की कोई यहाँ व्यवस्था नहीं, कुछ नहीं।
हम्म।
यहाँ आते हैं आदमी कोई मिलता नहीं है, कोई सही रिस्पॉन्स देता नहीं है।
हम्म।
वो गार्ड कहता है साहब यहाँ कोई है नहीं, तो अब हम किससे बात करें और हम कहाँ जाएँ।
हम्म।
अभी हम ती, ती, चार महीने बाद तो रिटायरमेंट है, फिर हम हमारे रहने की क्या व्यवस्था होगी, कोई और कोई सुनता है नहीं।
हम्म। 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 हम्म।
अब हम किसको बोले।
किस कीमत का खरीदा था आपने?
वन बी एच के उसकी आठ।
कितना, क्या कीमत रखी थी? देखिए, जो घर खरीदार हैं वो तकरीबन 8-10 लाख जो जमा पूंजी होती है, जिनका एक सपना था घर उनका हो अजमेर के अंदर, उन्होंने यहाँ पर निवेश किया था और सरकार की पॉलिसी समझकर निवेश किया था कि सरकार ने ऐसी योजना, आवासीय योजना जो निकाली है उसके अंदर निवेश किया जाए और उस निवेश के साथ अपना घर भी किया जाए। बाबूजी, आपका भी यहाँ पर घर है?
हाँ राजकुमार शर्मा मैं दो हज़ार ग्यारह में ही बुक करा।
कब लिया था आपने? अच्छा, one B H K, two B H K, three B H K?
One B H K नहीं मिला।
One B H K नहीं मिला?
कोई जवाब ही नहीं देता, कोई मिलता ही नहीं है यहाँ पे। आओ घूम फिर के निकल जाओ, ताले लगे हुए हैं सब में।
अच्छा, प्रशासन को कभी कोई शिकायत?
प्रशासन भी कौन से सुनता है, प्रशासन किससे शिकायत करे।
चलिए, बेहद चिंता की बात है कि प्रशासन भी नहीं सुनता है। आ, मैं आपसे जानना चाहूँगा कि इस पूरे के पूरे प्रोजेक्ट के अंदर आ, rera के अंदर कितनी शिकायतें की हैं और बेसिकली बिल्डर आखिर ये दे क्यों नहीं पा रहा है?
मैं शॉर्ट में बताना चाहूँगा, ये 2011 में प्रोजेक्ट लॉन्च हुआ था अफोर्डेबल हाउसिंग पॉलिसी के तहत, जिसमें सरकार का विभाग है आवास विकास, इन्होंने पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप मॉडल में इन्होंने फ्लैट स्कीम निकाली थी। हमें सारे ईडी के अप्रूवल्स भी दिखाए थे और सारी योजना भी दिखाई थी। हमने करीब काफ़ी लोगों ने, सौ से ज़्यादा लोगों ने, मेरे साथियों ने, मेरे ग्राहकों ने बुक कराए। इनका कमिटमेंट था तीन साल और छः महीने ग्रेस पीरियड, साढ़े तीन साल के अंदर कंप्लीट करना था, पर आज आठ साल से ज़्यादा हो चुके हैं, नहीं किया। पाँच साल छः साल बीतने के बाद हमने आ, सरकार में जो भी कई लोगों ने ऐसा था कंज्यूमर कोर्ट में गए और उनको भी ज़्यादा उनको सहायता नहीं मिली।
हम्म।
फिर जब सरकार ने एक नया rera कानून लाया तो हमें सोचा, आशा मिली कि कुछ अब का, कानून होगा। तो rera कानून आते ही अजमेर के इस प्रोजेक्ट के करीब हमने एक साल छः आठ महीने के अंदर ही हमने चालीस से ज़्यादा कंप्लेंट की जा चुकी है।
हम्म।
पर आज मोटा डेढ़ साल हो गया, किसी भी केस की हियरिंग नहीं हुई है, एक आध केस को छोड़ के।
हम्म।
रीज़न ये बताया जाता है कि वसुंधरा जी के शासन में आ, आ, इसकी गठन नहीं हुआ था rera अथॉरिटी का। अभी गहलोत जी ने इलेक्शन के बाद मार्च में अथॉरिटी गठन किया है, पर मार्च के बाद आज भी चार महीने हो गए हैं, अभी तक हियरिंग शुरू नहीं हुई है।
हम्म।
हम जयपुर भी तीन चार बार जा चुके हैं, उन्होंने बस हमें ये आश्वासन दिया है कि जल्द करेंगे, जल्द करेंगे।
हम्म।
सबसे बड़ी समस्या ये है कि यहाँ अधिक लेने वाले अस्सी से नब्बे प्रतिशत लोग ऐसे हैं जिनकी इनकम काफ़ी कम है, लो आय लो इनकम ग्रुप कैटेगरी अल्प आय वर्ग के लोग हैं। तो ऐसे लोगों ने, कई लोग ऐसे जिन्होंने अपने जीवन की जमा पूंजी सारी लगाई है यहाँ पे। तो अगर सरकार अब न पानी की जो बन चुके फ्लैट में न पानी की सुविधा दे रही है, न बिजली की सुविधा दे रही है, और जो देख रहे हैं अब ये प्रोजेक्ट जिनमें न नाइन्टी परसेंट कंप्लीट हो चुका है, ना बिल्डर के खास कर बिल्डर ने भी हाथ खड़े कर दिए कि मैं कंप्लीट नहीं कर सकता, क्योंकि ना मेरे को सरकार की तरफ से सपोर्ट मिल रहा है, ना मेरे को लोनिंग मिल रहा है, मैं नहीं कर सकता। यहाँ तो मुझे पहले पैसे दिए जाए तो मैं कंप्लीट करूँ। आम जनता कहती है कि पहले अगर काम करे तो पैसा दे, क्योंकि हमने पहले ऑलरेडी एटी नाइन्टी परसेंट दिया हुआ है, तो कैसे करें। इस केस में अभी ये निवेदन है सरकार से कि कुछ एडीए से कि अपना कुछ कदम, सख्त कदम उठाए बिल्डर के खिलाफ और कंस्ट्रक्ट करें, और रेरा अथॉरिटी अगर सुनवाई करेगी तो सर उनको सारे डॉक्यूमेंट देख सकते हैं कि बिल्डर ने कब कब हमें कमिटमेंट किया था पूरा करने का। और इस तरह करने से क्या होगा कि अच्छे बिल्डरों को भी दिक्कत हो रही है। आज मार्केट में अस्सी नब्बे प्रतिशत अच्छे बिल्डर हैं, लेकिन इस तरह के दस प्रतिशत प्रोजेक्ट के कारण पूरे बिल्डर की लॉबी खराब हो रही है, ब्रोकर्स की लॉबी खराब होती है। अब इसमें समस्या ये है कि इतने आम लोग त्रस्त हैं, अगर सरकार कुछ कदम उठाए तो कुछ राहत मिले।
2012 में चार फ्लैट बुक कराए थे बच्चों के लिए और सारे पैसे मैं इनको मई 2015 में दे चुका हूँ और आज तक इन्होंने मुझे एनओसी नहीं दिखाई। मैं कहता हूँ भाई एनओसी तो होनी चाहिए, और फायर सेफ्टी का कोई सिस्टम नहीं है। अगर इसमें फ्लैट में कोई दुर्घटना वगैरह हो जाए तो इसका नियम ये है कि तीन मिनट के अंदर अट्ठासी फैमिलीज़ को बाहर हो जाना चाहिए। रास्ता ही नहीं है, ना फायर एस्केप है, ना लिफ्ट है। लिफ्ट दो के लिए कहा था, एक लगा रखी है, सीढ़ियाँ दो होनी चाहिए, एक ही है। और पैसेंजर लिफ्ट एक, ये पेशेंट लिफ्ट एक और होती है जिसमें रोगी को ले जाया जा सके, वो है ही नहीं। और इनका जो पानी का सिस्टम है वो इनकम्प्लीट है, अभी तक सिटी की पानी की सप्लाई इन्होंने नहीं दी। बिजली का कनेक्शन इन्होंने अपनी मर्जी से दे रखे हैं, जो कुछ करते हैं। मैंने रजिस्ट्री कराई नहीं है, मैंने कहा मुझे पेपर पूरे चाहिए तब रजिस्ट्री कराऊँ। और अब ये कुछ भी नहीं सुन रहे, किसी चीज़ का कोई जवाब नहीं देता, ऑफिस में कोई होता ही नहीं है। होता है तो कहता है जी हमने कोई लेटर नहीं लेना, वहाँ भेजो कोई जवाब नहीं आता। और रेरा में कंप्लेंट कर रखी है, वहाँ भी कुछ नहीं हो रहा है।
प्रशासन और सरकार से कोई उम्मीद, कोई मांग?
उम्मीद अब आप कहीं बात पहुँचाएंगे या फिर हम प्रधानमंत्री को लिखेंगे तब कुछ हो पाएगा। वैसे तो कुछ होता दिख नहीं रहा। एक अभी ये सज्जन कोई मिल के आए थे इनके गुड़गांव, उन्होंने कहा जी हम तो कुछ नहीं करेंगे, ऐसा उनकी पोस्ट आई थी एक, अब पता नहीं। अब यहाँ ये इंचार्ज हैं, हमने सुना है कि इनको भी तनख्वाह नहीं मिल रही है, ये भी छोड़ के जा रहे हैं। वो हैं क्या अभी हनुमंत सिंह जी? छोड़ गए। फिर आया था उनका लिखा हुआ अखबार में कि मैं फिर ज्वाइन कर लिया है, क्योंकि उनकी बात का भी पता नहीं लगता, कभी ज्वाइन कर लिया कभी वो इनके ऊपर डाल देते हैं, ये कहते हैं ऊपर वाले जवाब देंगे, कोई कुछ भी जवाब नहीं दे रहा, किसी को कुछ नहीं पता।
आपका नाम बाबू?
H C Kalra.
पिछली बार मुख्यमंत्री अशोक गहलोत की सरकार थी तो उन्होंने प्रदेश के अंदर आवास के लिए ये योजना निकाली थी और उसी योजना के तहत इस जगह का जो ये प्रोजेक्ट है उसका काम शुरू किया गया था। लेकिन अब जब वसुंधरा राजे की सरकार आई तो यहाँ पर काम ठप हो गया था और अब एक बार फिर से प्रदेश में जब अशोक गहलोत की सरकार है तो वापस से जो घर खरीदार है उन्हें एक उम्मीद की किरण नज़र आई है कि मुख्यमंत्री अशोक गहलोत इस मामले में कोई ना कोई संज्ञान ज़रूर लेंगे। खैर, इस पूरे मामले में देखना होगा कि रेरा अथॉरिटी इस पूरे मसले के ऊपर बिल्डर को बिल्डर के ऊपर क्या फैसला देती है। कैमरा पर्सन राजवीर के साथ सुशील पाल, MTTV India, Ajmer. कि बहुत सारे घर खरीदार हैं जो नाखुश हैं, शिकायत लगातार कर रहे हैं, आपके बिल्डर क्या कहते हैं?
सर। सर अभी ऐसी कोई इन्फॉर्मेशन आ नहीं रही है कि कब तक क्या प्रोजेक्ट पूरा होगा।
हम्म।
अगर कोई इन्फॉर्मेशन आती है तो मैं इन्फॉर्म कर देता हूँ वैसे तो, बट अभी कोई ऐसी आई नहीं है।
हम्म। बिल्डर यहाँ पर आते हैं?
हाँ आते हैं सर, रेगुलरली तो नहीं, मीन्स के आते तो हैं।
प्रोजेक्ट कंप्लीट करेंगे आगे या नहीं?
अभी तक तो यही है कि कंप्लीट करने का ही है सर। बाकी मेरा अजीत सिंह राठौड़।
आपका नाम?